असलाम अलेकुम उम्मीन है आप सब खेरियस सोंगे तो मैं लाई हूँ अपनी किचिन में आपके लिए बहुती हेल्दी सा आज सूप आज हम बनाने वाले हैं हेल्दी सूप की रेसिपी तो उसके लिए हमने एक पैन ले लिया है तो आज हम सूप बनाएंगे स्वीट कॉन का यह हमारे पास बॉइल स्वीट कॉन है इन्हें हमने पहले से उबाल लिया है तो उसके लिए हम एक ग्लास पानी का इस्तमाल करेंगे हमारा पेन पहले से गरम था इसलिए हमें पानी की आभाज आ गई तेज की तो हमने एक ग्लास पानी आट कर दिया है तो हमारे पास यह सो तो से 1.500 ग्राम स्वीट कॉन है इसे हमने बॉयल कर लिया था और हमने थोड़े से फाफ इसे साबुत रहने दिया है थोड़े से को हमने क्रस्ट कर लिया है तो हमारा पानी भी बॉयल हो चुका है क्योंकि हमारा पैन गरम था तो हम सारे अपने पॉन इसमें एड कर देंगे है ही दूली सूप बनता है इनका है हम देखिए हमने अपने सार teammates डाल दिये है आप इसमें हम एक उपाल आ देगे उसके बात डालेंगे हम इसमें कुछ अपने शूके बॉयल ने देते हैं तो हमारे सूप में अबपाल आ चुका है इसमें हम अपना यहाप टेस्पून के कर करेंगे हमारा काली मिर्च का पावडर है और इसमें हमारा थोड़ा सा दखनी मिर्च का भी है कि हम अपना चाट मसाले डालेंगे आप मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं आपको कम यह जादा इतने भी चाहिए यह हमारे पास टमेटो की प्यूरी है यह तुटे स्पून के करीब हम यह टमेटो प्यूरी डालेंगे अपनी आप चाहें तो वैसे वाले टमाटर लेके उनकी प्यूरी बना स लगते हैं कि हमारी इस्पून छोटी है इसलिए हमने 3-4 इस्पून डाल दिया है यह हमारे पास सूप का मसाला है सूप कॉन का ही मसाला है यह डालेंगे हम सारा पाउच तो देखिए हमारे सूप में वाला आ चुका है यह देखिए हमने भार का पाउच दाला है सूप का तो आपको अरोडों डालने की जरुतिनी रहती है उससे हमारी सरी है एकदम गाड़ी हो जाती है और एकदम बढ़िया बनता है हमारा सूप टाहमारे सूप बॉहल हो चुक के करीब धन्यपत्ते हैं और यह हाप हमारी हरी मिर्च है इससे हमारा सुप देखने में एक दम अच्छा सा लगेगा आप इस वक्ति इसमें नमक चक सकते हैं अगर आपको कम लगे तो आप डाल सकते हैं यह सुप पीने में बहुत जायखे का बनता है और एक दम हेल्दी है आ मैं आपको डिसाउट करके तो देखिए हमारा सुप बनके रैडी है आप इसमें वैजी टेवरल भी डाल सकते हैं जोन से आपके पास हो लेकिन हमें स्वीट कौन का ही सुप बनाना था यह बहुत हेल्दी होता है बहुत फायदेबंद होता है आप इसे एक वर जरूर ट्रा की अगर वीडियो पसंद आईगी तो लाइक कर दें अल्ला हाफीस